हे व्हाट्सअप बडीज तो यार आज की हमारी मूवी का नाम है District b13। तो कहानी की शुरुआत होती है लीटो नाम के बंदे से, जिसने इस मोटे सांड केटू के बॉस से कुकिंग चुरा लिया है। केटू लीटो के आदमी से कहता है कि वो कोई झगड़ा नहीं चाहता है, उसे अंदर आने दिया जाए। लेकिन लीटो के आदमी कहते हैं, पहली फुर्सत में यहाँ से कट ले, नहीं तो आया तो दो पैर पे है, जाएगा चार कंधों पे। केटू को ये बदतमीजी अच्छी नहीं लगती है। वो लीटो के आदमी को मारकर ज़बरदस्ती बिल्डिंग के अंदर घुसने लगता है। लीटो का सिक्योरिटी गार्ड देखता है कि लिफ्ट से कोई ऊपर आ रहा है। उसे लगता है शायद जोमेटो वाला आ रहा होगा, लेकिन सामने से गोली निकलती है और उसकी वही माँ, मेरा मतलब है मर जाता है। केटू दूसरे आदमी से पूछता है कि बता बहन के भाई, लीटो कहाँ है? लोकेशन बताते केटू उसको भी मार देता है। गोली की आवाज़ सुनकर लीटो की फट जाती है और वह फटाफट सारे कुकिंग्स यानी ड्रग्स को बर्बाद करने लगता है। केटू उस आदमी के बताए हुए लोकेशन पे पहुंचता है तो उसे वहां पे यह नमूना मिलता है। केटू को उसकी बातों पे भरोसा नहीं होता है तो वो उसे खींचते हुए लेकर जाता है कि मुझे किसी पे भरोसा नहीं है, तू सीधे मुझे लीटो के रूम पे लेके चल। केटू जब लीटो के रूम के पास पहुंचता है, केटू के आदमी लीटो के ऊपर गोली चलाने लगते हैं। केटू कहता है मुझे वो जिंदा चाहिए। मौके का फ़ायदा उठाकर लीटो वहां से पहली फुर्सत में निकल लेता है। केटू के आदमी लीटो को पकड़ने पे फेल हो जाते हैं। केटू का बॉस तहा सबसे कहता है कि सुबह आठ बजे तुम्हारे पास बीस के जी ड्रग्स थे जो नौ बजे चोरी हो जाते हैं और तुम बारह लोग मिलकर एक आदमी को नहीं पकड़ पाए। तहा कहता है किसी को आइडिया है ड्रग्स के पैसे की भरपाई कहाँ से होगी? दो आदमी कहता है कोई आइडिया नहीं है। ताहा दोनों आदमियों को वहीं मार देता है। केटू कहता है लीटो की एक सिस्टर है, अगर हम उसे उठा ले तो लीटो दौड़ते हुए यहाँ आएगा। केटू अपने आदमियों के साथ शॉप में जाकर लीटो की सिस्टर को उठाकर अपने अपार्टमेंट ले आता है। तभी वहाँ लीटो आकर ताहा के गर्दन पर चाकू रखकर कहता है बेटा बाप से होशियारी, मुझे तुम्हारी हर प्लान की जानकारी पहले ही हो जाती है। ताहा अपने आदमियों को लीटो की बहन लोला को छोड़ने के लिए कहता है। लीटो ताहा से कहता है कि अब से हमारे बीच एक डील रहेगी, तुम मेरे बिल्डिंग से 50 मीटर दूर रहोगे, इसके बदले मैं तुम्हारी ज़िंदगी तुम्हें भीख में दे दूंगा। लीटो ताहा को गन पॉइंट में रखकर वहां से निकलने लगता है। तभी लीटो की बहन लोला, जिसके आते वक्त इस आदमी ने बदतमीजी की थी, लोला उसके मुंह पे अरे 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 ये क्या डाल दी। लीटो गाड़ी पे बैठकर वहां से भागने लगता है, लेकिन ताहा के आदमी भी उसके पीछे पड़ जाते हैं। लीटो सामने पुलिस स्टेशन पे ताहा को ले जाता है और वहाँ के सीनियर ऑफिसर को कहता है कि वो ताहा को अरेस्ट कर ले। ऑफिसर कहता है बिना सबूत के हम कुछ नहीं कर सकते। लीटो ऑफिसर को ड्रग्स दिखाता है और कहता है कि ये मुझे इसके घर से मिला है और दो आदमी इसकी गवाही देंगे। ऑफिसर आकर सीनियर ऑफिसर से कहता है कि बाहर पे ताहा की पूरी फौज आ चुकी है, हमारे आदमी नहीं टिक पाएंगे। ऑफिसर गन छीनकर लीटो को जेल पे डाल देता है और ताहा से कहता है कि वो अपना सामान उठाकर यहाँ से चला जाए। ताहा ने सामान के साथ साथ लोला को भी उठा लिया। लीटो ऑफिसर से कहता है कि तुमने ये अच्छा नहीं किया, ऑफिसर कहता है कि मैं अब रिटायर हो चुका हूँ और मैं अपनी बाकी की ज़िंदगी शांति से बिताना चाहता हूँ। लीटो उसे पकड़ता है और उसकी गर्दन को लोहे पे रख कर उसको वहीं मार डालता है। मर्डर के केस पे लीटो को जेल हो जाती है। मूवी का सीन शिफ्ट होता है और छः महीने बीत जाता है। दूसरी तरफ अब हम कॉर्सिनो नाम के गुंडे को देखते हैं, जिसे अपनी कार से काफ़ी ज़्यादा प्यार है, क्योंकि इसे यह कार खरीदते टाइम उसकी चड्डी बेचने की नौबत आ गई थी। कॉर्सिनो अपने बार पे पहुंच जाता है, जहां पहुंचकर उसे मालूम पड़ता है कि हमारे शॉप के बाहर कई पुलिस वाले आ चुके हैं और आज हमारे ज़्यादातर आदमी काम पर भी नहीं आए हैं। कॉर्सिनो अपने आदमी बिनोटो से कहता है कि ज़रूर कोई गद्दार हमारे साथ है। कॉर्सिनो को जिसके ऊपर शक होता है वो उसे वहीं मार देता है। तभी बिनेटो, जो कॉर्सिनो का खास आदमी था, वो गन निकालकर सबको सरेंडर करने के लिए कहता है और बताता है कि बिनेटो उनोटो नहीं, उसका नाम डोमेन है और वह पुलिस के लिए काम करता है। वो कॉर्सिनो के सारे आदमियों को जाने के लिए कहता है और डोमेन अपने टीम को बता देता है कि कॉर्सिनो को उसने पकड़ लिया है। उसके टीम वाले रस्सी फेंक कर कॉर्सिनो को ऊपर खींच लेते हैं। कॉर्सिनो के आदमी जब अंदर आते हैं, रूम खाली था। अरे नहीं नहीं, ये तो दरवाजे के पीछे छिपा है। डोमेन सारे आदमियों को मार देता है। कॉर्सिनो डोमेन से कहता है कि मैंने तुम पे सबसे ज़्यादा भरोसा किया। डोमेन ने इतनी बड़ी मिशन को अंजाम दिया, इसके लिए सीनियर उसे सम्मानित करते हैं और कहते हैं कि हमारा एक बॉम्ब चोरी हो गया है और वह गलती से एक घंटे पहले एक्टिव हो गया है और वो किसी ता नाम के आदमी ने चुराया है। अगर वो बॉम्ब फट गया तो आठ किलोमीटर के डिस्टेंस तक कोई नहीं बचेगा और अभी बॉम्ब फटने में बारह घंटे बचे हुए हैं। उससे पहले कि बॉम्ब फटे तुम्हें जाकर कोड डालना है ताकि बॉम्ब डिफ्यूज़ हो सके और जिससे दो मिलियन लोग बच जाएंगे। डोमेन कहता है कि मुझे b13 District के बारे में कुछ भी नहीं मालूम है। ऑफिसर कहता है तुम्हारी मदद एक आदमी कर सकता है जिसे b13 District के बारे पे चप्पा चप्पा मालूम है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि तुम्हें उस आदमी को मनाना पड़ेगा और वो आदमी और कोई नहीं बल्कि लीटो है, जो कि जेल पे है। डोमेन लीटो के सामने पुलिस वालों से मार खाता है ताकि लीटो को लग सके कि वो भी क्रिमिनल है। डोमेन जब वैन पे आता है वो पिन निकालकर वैन के गेट को खोलने लगता है और लीटो से कहता है कि वो आठ साल जेल पे नहीं बिताना चाहता क्योंकि उसने पांच लोगों का मर्डर किया है और जिसके वजह से आज वो जेल पे है। उसका नाम ता है और सुना है उसकी एक नशेड़ी लड़की है जो b13 पे रहती है। डोमेन वैन का गेट खोलकर पुलिस की गाड़ी को अपने कंट्रोल पे ले लेता है, लेकिन लीटो को शक हो जाता है कि यह साला पक्का पुलिस वाला है। वो गाड़ी के हैंड व्हील से उसका हाथ को बांध देता है और कहता है कि नौटंकी करना बंद करो और गाड़ी को रोको, लेकिन गाड़ी की तो ब्रेक फेल हो चुका था। डोमेन गाड़ी ले जाकर ठोक देता है। लीटो कहता है कि अब से हमारा रास्ता अलग अलग है और ता को तो मैं अकेले देख लूँगा, और वो वहाँ से चला जाता है। डोमेन ने जिसकी गाड़ी को ठोका था उसके आदमी डोमेन की गाड़ी की ओर बढ़ने लगते हैं। डोमेन गुंडों के बॉस को पकड़कर सबको पीछे हटने के लिए कहता है और वहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ ता को मालूम पड़ जाता है कि लीटो जेल से बाहर भाग गया है। ता को भी मालूम है कि वो सीधा उसी के पास आएगा। वो अपने आदमियों को अलर्ट रहने के लिए कहता है।
दूसरी तरफ डोमेन लीटो को पकड़कर उसके हाथ को बांध देता है और कहता है कि हाँ वो पुलिस वाला है, लेकिन ताह के पास एक बॉम्ब है जो चार घंटे में फटने वाला है, अगर हमने उसे नहीं रोका तो दो मिलियन लोग मारे जाएंगे। डोमेन कहता है तुम मुझे बॉम्ब का लोकेशन बता दो क्योंकि तुम्हें ताह के बारे पे सब कुछ मालूम है। लीटो कहता है कि मैं पुलिस वाले पे भरोसा नहीं कर सकता। डोमेन कहता है दोनों का मकसद अलग अलग है, तुम्हें तुम्हारी बहन चाहिए और मुझे वो बॉम्ब। लीटो डोमेन को उसका मोबाइल लेकर ताह को कॉल करता है और कहता है कि मैं पुलिस वालों के साथ b13 पे हूँ और फ़ोन कट कर देता है। डोमेन कहता है तुमने उसे कॉल क्यों किया, हमें ये काम साइलेंटली करना था। लीटो कहता है हमें ताह को अपने जाल पे फंसाना होगा क्योंकि उसे कोई भी सामान निकलवाना बहुत मुश्किल है। तभी ताह के आदमी वहाँ आकर दोनों को अपने बॉस के पास ले जाते हैं। ताह कहता है तुम पुलिस वालों के दोस्त कब बन गए? डोमेन कहता है कि तुम्हारे पास जो बॉम्ब है वो एक घंटे में फटने वाला है, उसे सिर्फ मैं ही रोक सकता हूँ, अगर नहीं रोका तो आठ किलोमीटर के रेंज में सब कुछ तबाह हो जाएगा। ता कहता है उससे फिर मेरा क्या फ़ायदा, बॉम्ब पे बोली लगाई जाती है, कौन खरीदेगा? डोमेन कहता है आठ मिलियन, केटू कहता है दस मिलियन डॉलर, डोमेन कहता है बीस मिलियन डॉलर और फाइनल प्राइस डिसाइड होता है। लेकिन डोमेन कहता है कि वो पहले बॉम्ब को देखेगा। वो जब बॉम्ब को देखता है तो बगल पे लीटो को अपनी बहन भी नज़र आती है। ता पैसे भेजने के लिए कहता है। डोमेन अपने सीनियर को कॉल करके पैसे भेजने के लिए कहता है, लेकिन उसका सीनियर कहता है इतने पैसे मेरे पास नहीं है, नहीं भेज सकता। डोमेन ता को ऐसा दिखाने की कोशिश करता है कि पैसे आ रहे हैं। ता अपने अकाउंटेंट को पैसे देखने के लिए कहता है, लेकिन वो कहता है कि बैंक अभी बंद है। ता अपने आदमियों से कहता है कि पैसे मिलने तक इन दोनों पे नज़र रखो। लीटो डोमेन से कहता है कि अगर तुम्हारे सीनियर को शहर की पड़ी होती तो वो 20 मिलियन डॉलर भेज चुके होते हैं, कुछ तो गड़बड़ है। डोमेन कहता है कि सारा गड़बड़ ही तुम्हारे वजह से हुआ है। लीटो कहता है बाथरूम पे एक सीक्रेट जगह है जो मैंने ही डिज़ाइन किया है। डोमेन और लीटो गार्ड को यह बहाना करते हैं कि मैंने शायद गलत अकाउंट नंबर अपने सीनियर को बता दिया है, पैसे दूसरे अकाउंट पे चले जाएंगे। दोनों को लेकर गार्ड्स ताह के पास जाने लगते हैं, लेकिन दोनों ताह के आदमियों को मारकर वहां से बाथरूम के रास्ते वहां से भाग जाता है। ताह को जब ये खबर मिलती है तो वो अपने आदमी को मार देता है जिसने वो खबर सुनाई थी। तभी ताह का अकाउंटेंट ताह को बताता है कि किसी ने उसके बैंक अकाउंट्स को हैक कर लिया है और सारा पैसा गायब कर दिया है। अब सारे आदमी यह कहते हैं कि अपना बॉस तो भिखारी बन गया, मारो सालों को, और सारे लोग मिलकर उसे वहीं मार देते हैं। दूसरी तरफ लोना पेट्रोल डालकर सुसाइड करने की कोशिश कर रही होती है ताकि ता और उसका यूज़ ना कर सके। दूसरी तरफ केटो के आदमी लीटो और डोमेन को चारों तरफ से घेर लेता है। डोमेन कहता है कि सिर्फ कुछ ही मिनट बचा है बॉम्ब फटने पे। केटू कहता है जाओ डिफ्यूज़ करके आओ, ऊपर से तो तुम्हें नीचे ही आना है। लीटो और डोमेन जब ऊपर पहुंचते हैं वहाँ एक सांड आदमी खड़ा था। डोमेन उसे मारने के लिए आगे जाता है लेकिन वो उसे धोबी की तरह धोता है। लीटो बड़ी मुश्किल से उसे रस्सी से बांधता है और डोमेन उसका काम वहीं तमाम कर देता है।
दूसरी तरफ लोना जब सुसाइड करने वाली थी तभी वहाँ लीटो आकर वहाँ उसे बचा लेता है। डोमेन अपने सीनियर से कोड पूछता है बॉम्ब डिफ्यूज़ करने के लिए। वो बताता है four two four one B thirteen. Leto कहता है यह कोड कोई एटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड जैसी लग रही है कि जब बहन से बॉम्ब चोरी हुई थी तुम्हारे सीनियर ने बताया था कि वो उसे बॉम्ब से उड़ाना चाहते थे, लेकिन गैरेज पे गाड़ी बिल्कुल सही सलामत थी और तुम्हारे सीनियर ने पैसे भेजने से भी मना कर दिया था। मुझे लगता है कुछ तो गड़बड़ है। लीटो डोमेन को बॉम्ब डिफ्यूज़ करने से रोकने लगता है और बॉम्ब का टाइम जब ख़त्म होता है बॉम्ब ऑफ हो जाती है। यानी लीटो ने बिल्कुल सही कहा था। अब दूसरी तरफ सीनियर ऑफिसर को अभी तक ये न्यूज़ नहीं आया कि b13 पे कोई बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है। तभी लीटो और डोमेन बॉम्ब को लेकर वहां पहुंच जाते हैं और कहते हैं कि वो कोड भूल गए हैं, पूछने के लिए आए हैं ताकि बॉम्ब डिफ्यूज़ हो सके। डोमेन कोड डालने लगता है। ऑफिसर कहता है यह मत करो, तुम्हें सब मालूम पड़ गया है, मुझे मालूम है। डोमेन कहता है जल्दी मुंह खोलो। ऑफिसर बताता है कि b13 district काफ़ी गरीब है और इसमें सरकार का काफ़ी पैसा लगाना पड़ता है, हम नहीं चाहते हैं फालतू पैसा गरीबों में बांटा जाए। डोमेन कहता है तो क्या इसके लिए तुम पूरे डिस्ट्रिक्ट को उड़ा दोगे? और ये सारा जो ऑफिसर ने बोला है उसे सब इस कैमरे मैन ने रिकॉर्ड कर लिया है और टीवी चैनल पे टेलीकास्ट कर दिया। और इसी के साथ movie यहीं पे डी एंड हो जाती है।